हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं rajcomics में बांकेलाल सीरीज़ की अगली कॉमिक्स Singhasan Battisi. संजय गुप्ता पेश करते हैं Singhasan Battisi, हास्य सम्राट बांकेलाल का हास्य कॉमिक नए पाठकों के लिए। बांकेलाल बचपन में बहुत शरारती था। एक दिन उसने भगवान शंकर और पार्वती को मांस का अर्क पिला दिया, जिससे क्रोधित होकर शंकर, शंकर भगवान ने उसे शाप दे दिया, परंतु फिर शीघ्र ही शांत होकर अपने शाप का असर कम कर दिया। अब बांकेलाल जिसका भी बुरा सोचता है उसका भला हो जाता है और उससे बांकेलाल को भी लाभ होता है। एक दिन बांकेलाल से प्रसन्न होकर किसी ऋषि प्रसन्नाचार्य प्रसन्नाचार्य ने राय दी कि प्रातः की सैर करने से उसका मस्तिष्क और कुशाग्र हो जाएगा, जिससे कि वो राजा विक्रम सिंह को राज्य के हितलाभ की नई नई सलाहें दे सकेगा। किंतु मैं मोटे को ऐसी सलाहें क्यों दूंगा? हम्म। अगर प्रातः की सैर से मेरा मस्तिष्क कुशाग्र होगा तो मैं उसका प्रयोग मुच्छड़ मनुष्य को मारने के लिए अपनी योजनाएं बनाने में करूंगा। हाँ, हाँ। उसी समय, हे क्लेश काटो देवता, क्लेशी प्रसन्न हो। अरे ये तो ऋषि शापदेव हैं जो बात बात पर शाप दे देते हैं, किंतु ये अपने शरीर पर कोड़े क्यों बरसा रहे हैं? ओ, कोड़ा भी टूट गया, अब तो प्रसन्न हो कलेशी देवता। साक। तभी मैं तब तक प्रसन्न नहीं होता जब तक भक्त का कोड़ा टूट नहीं जाता। <laughs> मैं पहले ही कच्चा वाला कोड़ा लाया था ताकि वो जल्दी टूट जाए। <laughs> बोल, तुझे क्या क्लेश है? <laughs> बताता हूँ। एक बार मैंने सभी देवताओं को प्रसन्न करने का प्रण, प्रण किया और तपस्या पर जा बेटा कि कोई प्रसन्न तो होगा। प्रसन्न हुए सांप देवता। उन्होंने मुझे शाप मांगने को कहा, मैंने नहीं मांगा तो उन्होंने क्रोध में भर कर मेरे सिर पर सांपों से भरी मटकी ही फोड़ दी। ताक! अब तू जिसे भी देगा सांप ही देगा। <laughs> हे क्लेशी देवता, शाप देने से मेरे सभी पुण्य नष्ट होते जा रहे हैं। शाप देवता के शाप काट कर मेरा क्लेश हरो। हम्म? तो फिर सुन, तेरे उदर में शाप देवता के शाप भर गए हैं, जो कि वायुवादी पैदा करने वाली खाद्य वस्तुओं जैसे फूल गोभी, उड़द की दाल, राजमा, दही बल्ले, यम यम खाने से पैदा होने वाली डकार के आने पर बाहर आ सकते हैं। किंतु ध्यान रहे, अगर सांप डकार वातावरण में फैल गए तो जितने भी सांप होंगे वह आसपास खड़े लोगों को लग जाएंगे, जिससे कि तेरा सारा पुण्य नष्ट हो सकता है और तेरे शरीर में कीड़े पड़ सकते हैं। तो फिर मैं ये शाप डकार कहाँ पर मारूंगा? मैं तेरा ये क्लेश भी मिटा देता हूँ। हम्म, सुन, यहाँ से दो सौ कदम उत्तर की ओर कुंभा राक्षस की गुफा है। ये राक्षस हमेशा निंद्रा मगन रहता है। वर्ष में केवल एक बार एक उबासी लेने के लिए उठता है। कुंभा की निंद्रा दोपहर के समय टूटेगी और वो उबासी लेगा, तब उसका विशाल मुंह खुलेगा। तो उसके सामने पहुंचकर अपनी शाप डकार मार देना। तेरे सारे शाप उसके पेट में जाकर निंद्रा मगन हो जाएंगे। इस प्रकार किसी का अहित नहीं होगा और तुझे शापों से छुटकारा भी मिल जाएगा। <laughs> किंतु क्या वो शाप उस राक्षस को नहीं लगेंगे? नहीं, किंतु अगर राक्षस का पेट फट जाएगा तो शापों की निंद्रा टूट जाएगी और वो उसे लग जाएंगे जिसके हाथों राक्षस का पेट फटा होगा। तो मैं चला फूल गोभी, राजमा, उड़द की दाल एवं भल्ले खाने। ही इसका क्लेश तो कट गया, हुड़प्पा भी चलते हैं। ही क्लेश तो मेरा भी कटता नजर आ रहा है। चल पीछा कर इस ऋषि का। ऋषि शापदेव ने भिक्षा मांगकर खाई फूल गोभी की सब्जी, राजमा, उड़द की दाल, दही बल्ले और मूली की पराठे। बड़ी तेज डकार आ रही है, परंतु मुझे डकार रोक कर रखनी होगी। शीघ्र ही ऋषि शापदेव जा पहुंचा राक्षस कुंभा की गुफा में। जैसे ही उबासी लेने के लिए राक्षस कुंभा मुंह खोलेगा, वैसे ही मैं मारूंगा डकार। निश्चित समय पर राजक राक्षस कुंभा उबासी लेने के लिए उठा। ऋषि शापदेव ने एक पल का भी विलंब नहीं किया और अपना मुंह भी डकार मारने के लिए खोल दिया। शाप डकार समा गई राक्षस कुंभा के खुले मुंह में। भयंकर शाप डकार। राक्षस वापस निंद्रा में चला गया। मैं स्वयं को हल्का महसूस कर रहा हूँ। अब मुझे बात बात पर क्रोध भी नहीं आ रहा, जिसके कारण मैं शाप दे देता। <laughs> जबकि बाकेलाल का मस्तिष्क तो तीव्रता के साथ चल रहा था। अगर मैं राजा विक्रम सिंह के हाथों निंद्रा मगन इस राक्षस का पेट फड़वा दूं तो सारे शाप मुच्छड़ को ही लग जाएंगे। <laughs> और ये सब सोचते सोचते वो मारा पापड़ वाले को। <laughs> शीघ्र ही बाकेलाल, ये मुझे ठीक नहीं लग रहा कि मेरे हाथों से एक निंद्रा मगन राक्षस का अंत हो। किंतु महाराज, शंकर भगवान ने मुझे स्वप्न में आपके हाथों ऐसे ही करवाने का आदेश दिया है। रथ से उतरकर दोनों गुफा में प्रवेश कर गए। भलाई का कार्य है, तुम कहते हो तो फिर ठीक है। मैं राक्षस कुंभा का पेट तलवार से फाड़ देता हूँ और फिर खचाक। दूसरे ही पल कुंभा के पेट में भयानक गड़गड़ाहट हुई और सांप ही सांप। बाकेलाल, मुझे क्या हो रहा है? वो मारा पापड़ वाले को। राक्षस कुंभा का पेट फटते ही उसमें निंद्रा मगन सांप जागकर विक्रम को लग गए। अब आएगा मज़ा। तभी राक्षस कुंभा भी उठ बैठा। ओह, तो वो तुम हो जिसके कारण मैं शाप मुक्त हुआ और मेरी दीर्घ निंद्रा टूट गई। मैं राक्षस होकर भी शरीफ था और किसी पर कोई अत्याचार नहीं करता था। इस बात से क्रोधित होकर राजगुरु रक्त पिपासु ने मुझे दीर्घ दीर्घ निंद्रा का शाप दे दिया था और यह शाप मेरा पेट फटने के साथ ही टूटना था। किंतु निंद्रा मगन होने के पश्चात भी मुझे अपने आसपास घटने वाली घटनाओं का पता चल रहा था। मुझे पता है कि थोड़ी देर पूर्व एक ऋषि ने डकार मारकर अपना पेट सांपों से खाली करके सारे सांप मेरे पेट में भर दिए थे और वो सारे सांप मेरा पेट फटते ही अब तुम्हें लग गए हैं। क्या हुड़प्पादी की होगा? अब इन शापों से तभी छुटकारा संभव है जबकि तुम सिंहासन बत्तीसी पर जाकर बैठो। सिंहासन बत्तीसी पर आसीन आसीन होते ही न सिर्फ तुम्हें शापों से ही छुटकारा मिल जाएगा, बल्कि बत्तीस ऐसे राज्यों के राजा भी तुम्हारे अधीन हो जाएंगे जिनके पीछे गढ़ लगता होगा। बत्तीस राज्यों के राजा, और गढ़ तो विशालगढ़ के पीछे भी लगता है, किंतु ये सिंहासन बत्तीसी है कहाँ पर? बादाम लो, बादल लोक में। वहाँ तक हम पहुँचेंगे कैसे? बादल लोक पहुँचने के लिए तुम्हें तितलियों की रानी मितली को प्रसन्न करना होगा। ही ही। और ये तितलियों की रानी मितली हमें कहाँ पर मिलेगी? फूलों की घाटी में। घबराओ नहीं, मैं तुम्हें फूलों की घाटी का पता बताकर ही जाऊंगा। जल्दी बताओ। राक्षस कुंभा फूलों की घाटी का पता बताकर वापस अपने लोक की ओर लौट गया। अगर सिंहासन बत्तीसी पर मैं बैठ जाऊं तो विशालगढ़ के अलावा भी मैं इकतीस और राज्यों का राजा बन जाऊंगा। बाकी जल्दी फूलों की घाटी में चलो, कहीं शाप अपना असर दिखाना प्रारंभ न कर दे।
बेटे मुटल्ले, तू तो मरेगा शापों से और Singhasan Battisi पर बैठेगा बांकेलाल। थोड़ा आगे चलने पर बांकेलाल, वो देखो बांग देता मुर्गा। राक्षस ने कहा था कि बांग देते मुर्गे की चोंच जिस दिशा में हो हमें उसी दिशा में पैदल आगे बढ़ना है। कुकड़ू। इसी दिशा में हमें मिलेगा ततैया नामक राक्षस का छत्ता। फूलों की घाटी पहुंचने का रास्ता उसी में से है। लेकिन मुटल्ले पर किसी शाप का असर क्यों नहीं हो रहा? बाकी के सोचने की देर थी कि बाकी ये देखो मुझे क्या हो रहा है। वाह, शाप का असर होने लगा। बाकी मेरी नाक को क्या हुआ? महाराज, वहां पर गेंडे के समान सींग निकल आया है। मेरे कानों के पास ये फड़फड़ा क्या रहा है? महाराज, ये फड़फड़ाहट आपके लंबे हो चुके कानों की है। महाराज, जरा पलटना तो। बांकेलाल, क्या देख रहे हो? मक्खियां उड़ाने के लिए गेंडे की पूंछ भी होती है। मैं देख रहा था कहीं पूंछ भी तो नहीं निकल आई। महाराज, पूंछ निकली हुई है। आप गेंडा बनते जा रहे हैं। मेरी नाजुक खाल बहुत सख्त हो गई है, मेरे पाँव भी भारी हो गए हैं। हुड़प्पा की होगा बांकेलाल। ये तो राक्षस ततैया बताएगा जिसका छत्ता सामने है। कुंभा ने कहा था कि इस छत्ते को तोड़े बिना फूलों की घाटी के इस प्रथम द्वार को पार नहीं कर सकते। महाराज जल्दी करें, अपने मजबूत गेंडे जैसे सींग से टक्कर मारकर छत्ता तोड़ दीजिए। ठीक है बांकेलाल। तड़ाक! छत्ते में से बाहर निकला क्रोध में भरा राक्षस ततैया। ततैये को छोड़ने का अंजाम भुगतना होगा। ले डंक खा। कड़ाक! अरे मेरा डंक शिकार को बिना लगे ही टूट गया। बहुत सख्त खाल है तेरी। पर दूसरा डंक मैं तुझे कहीं हूँ तुझे नहीं मारूंगा, बल्कि तेरे साथी को मारूंगा। कच! दुष्ट, तेरी ये मजाल। खच! मेरी मृत्यु किसी इंसान के चेहरे पर हो गई गेंडे जैसे सींग की चोट से ही होनी थी। बांकेलाल, वो देखो फूलों की घाटी जाने का रास्ता बन गया। किंतु मेरे लिए तो नरक जाने का रास्ता खुल चुका है महाराज। ओह, तुम्हें डंक के कारण बहुत दर्द हो रहा होगा। मैं तुम्हारा डंक निकाल देता हूँ। डंक निकल गया बांकेलाल, और अचानक मैं बहुत हल्का महसूस कर रहा हूँ। आप पर से गेंडा शाप का असर समाप्त हो चुका लगता है। कमबख्त ने शाप, कमबख्त के सांप ने इसकी रक्षा कर ली। लेकिन ये क्या, अचानक मुझे बहुत गर्मी लगने लगी है। बांकेलाल, मुझे क्या हो रहा है? देखो मेरे शरीर से धुआं निकलने लगा है। लगता है मोटे पर किसी दूसरे सांप का असर शुरू हो गया है और ये जल्दी ही भाप में बदल जाने वाला है। बांकेलाल, हमें जल्दी से जल्दी Singhasan Battisi तक पहुंचना होगा। उस द्वार से भीतर आते ही, ओह यहाँ तो बहुत ठंड है, पर मुझे तो गर्मी लग रही है। ठंड तो बढ़ती ही जा रही है महाराज, मुझे पहले पता होता तो अभी अब तो ऊनी वस्त्र साथ लेकर आता। तुम मेरे निकट ही रहो बांकेलाल, मेरे शरीर से उठ रही भाप तुम्हें भी ऊष्मा प्रदान करेगी। Singhasan Battisi तक पहुंचने के लिए यह नदी पार करें। इसे पैदल ही पार करना ज़रूरी है। जो नदी पहले पार करेगा Singhasan Battisi उसे ही मिलेगा। ये तो बर्फ़ की नदी है। शुक्र को बर्फ़ की नदी है, वरना ठंडे पानी के बीच से होकर गुजरना पड़ता। तो मैं चला नदी पार करने, क्योंकि जो पहले नदी पार करेगा Singhasan Battisi उसे ही मिलने की बात लिखी है। भागने से मेरे शरीर में ऊर्जा भी पैदा होगी और मुझे सर्दी भी नहीं लगेगी। लेकिन ये क्या? आ कड़ाक! बाके संभल कर! विक्रम सिंह के देखते ही देखते बाकेलाल बर्फ़ की नदी में समा गया। मेरा बाकेलाल, मैं आ रहा हूँ बाकेलाल। मेरा मतलब बचाओ महाराज! बर्फ़ की नदी के नीचे। बहुत दिनों बाद कोई शिकार फंसा है, ले चलो इसे महाराज के पास, वे इसकी चुस्की बनाकर खाएँगे। बचाओ! और जल्दी कर ले भागने की। पहले विक्रम को भागने देता तो नदी में तू नहीं मुच्छड़ी गिरता। बाकेलाल को बर्फ़ के महल में ले आया गया। हम्म, वाह, जल्दी करो इसकी चुस्की बनाओ, इसे देखकर तो मेरे मुँह में पानी आ रहा है। जो आज्ञा महाराज, चुस्की बनाने के लिए सबसे पहले इसे तीले पर रखो। अब इस पर लाल रंग का शरबत रूह रूह दफ़ा डालो। बाके, आज तो तू चुस जाएगा, अब भूल जा विशालगढ़ के सिंहासन को। अब पीले रंग का गाढ़ा शरबत उड़े लो, तैयार हो गई चुस्की। मेरा रक्त जमता जा रहा है। लीजिए महाराज, स्वादिष्ट चुस्की। लेकिन इससे पहले कि जल दैत्य सम्राट बाके की बनी चुस्की को चाट जाता, ओ ये क्या, महल की दीवारें पिघलने क्यों लगी? पलक झपकते ही सारा महल बह गया। आह, एकाएक गर्मी कैसे हो गई? महल वाष्प में बदल गया, चुस्की भी पिघल रही है। आह, हमें थोड़ी सी भी गर्मी बर्दाश्त नहीं। कमबख्तों, मेरे बाकेलाल को चुस्की बनाना चाहते थे, अब मज़ा चखो। ओह! देखते देखते जल दैत्य भी पिघल गए और बाके के चारों ओर जमी हुई बर्फ भी। बाकेलाल, तुम ठीक तो तुम ठीक हो ना? शुक्र है आप सही समय पर आ गए महाराज। बाकेलाल, पहले तो मैं घबरा ही गया था, किंतु फिर मुझे अचानक अपने शरीर से छूटते भाप के भपकों का ध्यान आया और मैं भी बर्फ़ की नदी में कूद पड़ा। मेरे शरीर की गर्मी से नदी की बर्फ़ पिघल गई और फिर मैंने तुम्हें छुड़ा लिया। दोनों नदी से बाहर निकले। बाके, अब मेरे शरीर से भाप के भपके नहीं छूट रहे। ये नदी ही मेरे इस शाप की काट थी। मोटे को शाप भी वरदान की तरह लग रहे हैं। नदी से बाहर निकलते ही बाकेलाल, हम फूलों की घाटी में आ गए। देखो फूल ही फूल, और ये गुलाब का फूल कितना बड़ा है। <laughs> किंतु कितनी हैरानी की बात है कि गुलाब के पौधे में कांटे भी नहीं हैं। और तभी बाकेलाल, मेरे शरीर पर कांटे निकल आए। चलो शुक्र है फूलों की घाटी में कांटे तो दिखाई पड़े, शायद ये भी किसी शाप का असर है। बचाओ! बाकेलाल, ये कौन चिल्ला रहा है? चीखने वाली कोई स्त्री है? ये तो तितलियां हैं। बचाओ! छिपकली से तुम्हें कौन बचाएगा? <laughs> बचाओ, ये चुड़ैल हमें खा जाएगी। बाकेलाल, उन्हें बचाना होगा, किंतु हमारे पास तो शस्त्र भी नहीं है सिवाय आपके शरीर पर उगे कांटों के। मैं इन्हें तोड़ता हूँ। आह, कांटा उखाड़ने से दर्द हो रहा है, मगर हमारे पास इसके सिवाय यहाँ दूसरा कोई शस्त्र भी तो नहीं है। ये लीजिए महाराज, ये कांटा उस चुड़ैल को चुभा दीजिए। ठीक है बाकेलाल, तुम कहते हो तो मैं ऐसा ही करता हूँ। विक्रम सिंह चुड़ैल को कांटा चुभेगा तो क्रोध में भरकर चुड़ैल उसे भी नहीं छोड़ेगी। विक्रम सिंह ने आगे बढ़कर वह कांटा छिपकली नामक उस चुड़ैल को घोंप दिया। खचाक!
ओह कटीला इंसान, ये तो मैंने सोचा ही नहीं था। दुष्ट, छोड़ दे इन्हें। नहीं, मुझे दूसरा कांटा मत मारना, वरना तुम अंधे हो जाओगे। वाह, ये तो और भी अच्छा होगा। महाराज जल्दी करें, इसे दूसरा कांटा मार दें। ओ नहीं, अब तीसरा बिल्कुल बिल्कुल मत मारना, वरना तुम मर जाओगे। फिर तो कांटा ही निकल जाएगा। ओ तीसरा कांटा लगने पर, आह, मैं तुम्हें झूठ बोल रही थी ताकि तुम मुझे कांटे ना मारो। मेरी मृत्यु तीन कांटे लगने से ही होनी थी, इसलिए तो मैंने फूलों की घाटी से सारे कांटे तोड़कर जला दिए थे। किंतु ये तो मैंने सोचा ही नहीं था कि कोई इंसान भी इतना कटीला हो सकता है। चुड़ैल के प्राण पखेरु उड़ गए। सत्यानाश, अगर मुझे ये रहस्य पता होता तो मोटे के चरी से कांटे उखाड़ उखाड़ कर चुड़ैल को क्यों मरवाता। तभी मैं हूँ तितलियों की रानी मितली। दुष्टा छिपकली ने फूलों की घाटी में आतंक मचा रखा था, तुमने उसका आतंक मिटाकर मुझे प्रसन्न किया। बोलो, मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकती हूँ? हमें सिंहासन बत्तीसी तक पहुँचना है। सिंहासन बत्तीसी बादल लोक में है, वहाँ तक पहुँचने के लिए मैं तुम्हें तितली पंख देती हूँ, जिनकी मदद से उड़कर तुम दोनों बादल लोक पहुँच सकोगे। पंख लगाकर दोनों उड़ चले। इसी बीच विक्रम सिंह के कांटे गायब हो गए। बाकेलाल, हम उड़ रहे हैं और मेरे कांटे भी गायब हो गए। काश मेरे उद्देश्य की राह से मुच्छड़ नाम का कांटा गायब होता, पर उड़ने का मज़ा आ रहा है। बाके के दिमाग में ठीक उसी पल कौंध उठी एक और खुराफात। अगर मैं मोटे के पंख तोड़ दूं तो इतनी ऊंचाई से गिरकर यह अवश्य मर जाएगा। ये सोचते ही बाकेलाल विक्रम सिंह के पंखों पर झपट पड़ा। बाकेलाल, ये क्या किया, मेरे पंख क्यों तोड़ रहे हो? कड़ाक। लेकिन जवाब सुनने के लिए विक्रम अब बाके के निकट नहीं था। हो गया मोटे का काम तमाम। <laughs> आ! अब मेरा रास्ता साफ है। मैं सिंहासन बत्तीसी प्राप्त करके बनूंगा बत्तीस राज्यों का राजा, जिनमें शामिल होगा विशालगढ़ भी। <laughs> बादल लोक आ गया और वो रहा सिंहासन बत्तीसी। <laughs> चल बेटा बाकेलाल, जल्दी से आसीन हो जा सिंहासन बत्तीसी पर। <laughs> किंतु इससे पहले कि बाकेलाल सिंहासन बत्तीसी पर आसीन हो जाता, हट पीछे। ओह, मुझे लात किसने मारी? मैंने। मेरा नाम है खटल्लू। मैं कई वर्षों से इस सिंहासन के असली स्वामी की प्रतीक्षा कर रहा था ताकि उसे मारकर फिर स्वयं इस पर आसीन हो सकूं। और मुझे पता था कि इस सिंहासन का असली स्वामी एक मानव ही है। तुम्हें मारने से पहले मैं तुम्हें पूरी बात बताता हूँ। बादल लोक का राजा बत्तीसी मुझे देखकर हर वक्त हंसता रहता था, क्योंकि वो मुझे ही हराकर बादल लोक का राजा बना था। पराजित हो जाने के बाद मुझे चौकीदार बनना पड़ा था। <laughs> एक दिन मैंने क्रोध में भरकर अपने शस्त्र खाटू से उसकी बत्तीसी तोड़ डाली। आ! उसके दांत जुड़कर सिंहासन बत्तीसी में बदल गए। अब यह सिंहासन मेरे बैठने के काम आएगा। <laughs> हैर जा दुष्ट, तू इस पर नहीं बैठ सकता। एक दिन कोई मानव यहाँ आएगा, वो अगर तुझे इस पर बैठने का आदेश देगा तो तब तभी तू इस आसन पर आसीन हो सकेगा, अन्यथा तू जलकर भस्म हो जाएगा। <laughs> अब मैं खाटू से तेरी पिटाई करूंगा ताकि तू घबरा कर मुझे इस आसन पर आसीन होने को कह दे। <laughs> आ तड़ाक, ये तो मुझे मारी डालेगा। तभी धाड़ ओ!
विक्रम सिंह की एक ही प्रचंड टक्कर से खटल्लू के प्राण पखेरु उड़ने लगे। मेरी मृत्यु मानव शस्त्र से होनी थी। अरे महाराज, आपका सिर गदा जैसा कैसे हो गया? बाकेलाल, जब तुमने मेरे पंख तोड़ दिए तो मैं नीचे गिरने लगा। तभी मेरा शरीर गुब्बारे की तरह हल्का हो गया। ओह, मुझे एक और शाप लग गया। मैं बादलों की टुकड़ी पर गिरा। वहाँ से बादल लोक अधिक दूर नहीं था। मैं उछलकर बादल लोक पर आ पहुँचा। फिर जब मैं यहाँ पहुँचा तो तुम्हें खटल्लू के हाथों पिटते देखकर मैं समझ गया कि तुमने मेरे पंख क्यों तोड़ दिए थे, ताकि मैं खटल्लू के हाथों पिटने से बच जाऊँ और मेरे बदले की मार तुम खा सको। <laughs> तड़ाक! अचानक मेरा सिर भारी हो गया। मैंने महसूस किया कि वो एक नया सांप लगने से गधा जैसा हो गया। वाह, अब मैं खटल्लू को मार सकता हूँ। इस प्रकार मैंने खटल्लू को मार डाला। हैं, अब मैं बैठता हूँ Singhasan Battisi पर। नहीं, उस पर मैं बैठूँगा। किंतु तब, अब तो देर हो चुकी थी। सत्यानाश! Singhasan Battisi पर आसीन होते ही विक्रम सिंह के सभी शाप मिट गए। बाकी मेरा सिर ठीक हो गया, सारे शाप मिट गए। किंतु महाराज, अब आप वापस कैसे जाएंगे? अरे, तुम्हारे ऐसा कहते ही Singhasan Battisi उड़ने लगा। बाकी जल्दी तुम भी इसके पीछे पीछे आ जाओ। घबराओ नहीं, मैं तुम्हें तुम्हारे महल तक छोड़ कर आऊँगा। Singhasan Battisi विक्रम को महल की छत पर छोड़कर गायब हो गया और बाकेलाल के पंख भी गायब हो गए। अगले दिन महाराज, सभी बत्तीस राज्यों के राजा चाहते हैं कि उनके राज्यों की सीमाएं भी विशालगढ़ में शामिल करके विशालगढ़ को और भी शक्तिशाली बनाया जाए। हमें मंजूर है। और फिर बाकी देख पुच्ची, हम्म, सारी गड़बड़ कुंभा के पेट से शुरू हुई। अगर मैं मोटे से राक्षस का पेट ना कटवाता तो ये बत्तीस राज्य भी उसे ना मिलते। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं बाकेलाल सीरीज़ की अगली कॉमिक्स विक्रम और बेताल में। तब तक के लिए धन्यवाद।